अंदोर के अंदिम चोराहे पर सोमवार रात उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब यहां अस्थित मेट्रो अस्पताल की एलिवेशन देखते देखते गिर गई हाला की हाथसे में किसी को भी चोट नहीं आई लेकिन नीचे खड़े दो पहिया वाहन इसकी चपेट में आकर दब गई मामला अंदिम चोराहे पर बने मेट्रो अस्पताल का है यहां सोमवार रात अस्पताल के बाहर का अलिवेशन देखते ही देखते नीचे गिर गया जिसमें कोई जन हानी तो नहीं हुई लेकिन बाहर खड़ी 5-6 गाड़ियां इसके नीचे आकर दब गई घटना के बाद अस्पताल के अलिवेशन को रोड से हटाया गया हाला कि कोई जन हानी तो नहीं हुई पर अगर ये घटना दिन के समय होती तो बड़ा हाथसा हो सकता अब मैं यहां से गुजर रहा था तो मैंने देखा कि यह आगे का जो इनका फ्लेंक था वो गिर गया इसमें कुछ कांच बगेरा निकले हुए हैं यहां पर नगर निकम की इमूबल टीम को भी बोला लिया है वो अभी साफ कर देंगे अभी तक किजी भी हतात की सुचना नहीं है के बले जब यह स्टाप की मोठर साइग्ल सी इनके ऊपर और यहि início कोई शॉजना नहीं है देखना पड़ेगा कि कैसे गिरा है कि इसका जो फिक्सिंग वगेरा थी वो सायद उखड़ गई होगी अब विल्डिंग किती पुरा नहीं उसकी जाच करवाएंगे नगर दिंगम से जाच हो जाएंगे सब पेले दो कांज गीर है तो कुछ लोग खड़े जैसे उनने देखा तो उनको आवाज लगई तो भग गए और फिर दीरे दीरे करके पूरा गीर जाए एक दम वह उफर तक जो लगावा सामने पूरे निसान तीसरी मंजील है तीन मेट्रो हास्पिटल है यह उसके एलोमुनियम है और कांज लगे हुए उसमें लोड है उसके कारण जीरे जीरे गिरता गाया हो एकदम से यह कोई हाथसा नहीं हुआ वह गाड़ियां दबी है ने ने ऐसा कुछ भी नहीं है मजबूती भी थी उसके अंदर वागे वह अचाना कि एकदम से किस कारण से तूटा है यह तो बता नहीं सकते हैं